Congress ने एक समय में देश को दशा और दिशा दी, आज वही Congress अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। कारण सिर्फ एक है, पुत्र मोह और परिवारवाद, जिसकी वजह से Congress आज भारत की राजनीति में न तीन में है और न तेरह में है। Congress आज पूरी तरह से पथ भ्रमित दिखता है। Congress की दशा ऐसी है कि उनके खुद का दामन तो दागदार है, लेकिन दूसरे को कटघरे में खड़ा करने में वो बाज नहीं आते हैं। Congress के अयोग्य सांसद Rahul Gandhi और गांधी परिवार के युवराज आजकल अडानी मुद्दे के झंडा बुलंद किए हुए हैं, जिसको न विपक्ष का साथ मिल रहा है और न जनता का। और अब तो उनके पुराने साथी भी उनकी पोल खोलने लगे हैं। Gulam Nabi Azad, जिनका Congress में पांच दशक का सफर रहा है, अब उन्होंने बताया है कि Congress नेता Rahul Gandhi किस तरह से व्यापारियों से विदेश में जाकर मिलते हैं। क्या आरोप लगाया है Gulam Nabi Azad और फिर कैसे BJP ने बढ़ा दी है Congress की मुश्किलें, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Congress के पांच दशकों तक नेता रहे Gulam Nabi Azad ने Congress पर यह नया आरोप जड़ा है। उन्होंने Rahul Gandhi के एक ट्वीट के जवाब में ये बात कही है, जिसमें उनके सहित कई लोगों पर अडानी से रिश्तों पर सवाल उठाया गया था। Gulam Nabi Azad ने एक न्यूज चैनल से बातचीत में कहा कि Rahul Gandhi समेत पूरे परिवार के कारोबारियों से रिश्ते हैं। मैं ऐसे दस उदाहरण दे सकता हूं जिसमें Rahul Gandhi देश से बाहर जाकर भी लोगों से मिलते हैं। इनमें अवांछित कारोबारी भी शामिल हैं। इसके साथ ही Gulam Nabi Azad ने कहा कि भारत में तो अब Congress बची ही नहीं है, केवल कुछ लोग बचे हुए हैं। Rahul Gandhi समेत मौजूदा Congress नेतृत्व का अब कोई प्रभाव नहीं रह गया है। उन्होंने कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद Rahul Gandhi का प्रभाव बढ़ा है, लेकिन मेरा मानना है कि उनका कोई प्रभाव नहीं है। जब वो गुजरात में सूरत कोर्ट गए तो वहां कोई युवा और किसान उनके साथ नहीं दिखा। वहीं Gulam Nabi Azad के आरोपों को रेखांकित करते हुए BJP ने भी Congress पर निशाना साधा। BJP की तरफ से मोर्चा संभाला Ravishankar Prasad ने। Gulam Nabi Azad के बयान के बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री Ravishankar Prasad ने Rahul Gandhi पर तीखा हमला बोला। Ravishankar Prasad ने Rahul के विदेशी दौरों पर अनवांटेड उद्योगपति से मुलाकात को लेकर सवाल उठाए हैं। साथ ही Ravishankar Prasad ने इसके पीछे के एजेंडे और उस व्यक्ति की पहचान उजागर करने की मांग की। पत्रकारों के साथ बातचीत के दौरान Ravishankar Prasad ने एक वीडियो क्लिप भी प्ले की। साथ ही उन्होंने ये भी सवाल उठाया कि क्या Rahul Gandhi भारत को कमजोर कर रहे हैं। Congress के मुद्दे इसलिए भी जनता के मन में घर नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि जनता को Congress की ही ईमानदारी और देश के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और निष्ठा पर संदेह है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।